हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे कि आखिर में tunnel shaft क्या होते हैं। देन फिर हम बात करेंगे कि tunnel shaft कितने टाइप के होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं आखिर में शाफ्ट क्या होते हैं। That is more more precisely अगर मैं कहूँ tunnel shaft क्या होते हैं, तो फ्रेंड्स मान लो कि ये कोई मेरा माउंटेन था एक, इसके अंदर मुझे tunnel बनानी थी, ठीक है। तो मैं इसके अंदर एक tunnel का आपको सेक्शनल व्यू बता देता हूँ कि सपोज मान लो ये इस टाइप की tunnel थी मेरी, यहाँ तक चली गई, ठीक है। इस tunnel के अंदर अगर कुछ जल्दी जल्दी कुछ पार्ट्स में आपको इसको बता देता हूँ, जैसे कि अगर आप बात करेंगे इस, इस वाले हिस्से को हम लोग बोलेंगे tunnel रूफ, ठीक है, tunnel, ये क्या हो गया मेरा tunnel रूफ। और इस वाले हिस्से को हम लोग क्या बोल देते हैं, tunnel बॉटम, ठीक है, tunnel बेड बोल दो या फिर tunnel बॉटम ऑफ बोल दो, ठीक है। दोस्तों ये, ये देख सकते हैं कि यहाँ ये क्या है, ओपन टू एटमॉस्फेयर है, ओपन टू एटमॉस्फेयर है, मतलब यहाँ पर एटमॉस्फेयर आप देख सकते हैं, ठीक है। यहां से आपकी मान लो एंट्रेंस है, this is what entry point, और ये वाला पॉइंट कैसा हो जाएगा मेरा, एग्जिट होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स शाफ्ट किस तरह से हम लोग डिफाइन करते हैं, तो शाफ्ट को अगर मैं अंग्रेजी भाषा में बोलूं तो ये हमारे क्या होते हैं, वर्टिकल पैसेज होते हैं। क्या बोले, वर्टिकल, वर्टिकल पैसेज होते हैं, ठीक है। तो वर्टिकल पैसेजेस को ही हम लोग शाफ्ट बोलते हैं। अब ये वर्टिकल पैसेज क्या होते हैं, जैसे कि आप देखेंगे तो ये tunnel है दोस्तों, तो मैं क्या करता हूं यहाँ पर इस पॉइंट से लेकर एक सर्कुलर बोलूं या फिर बोलूं सिलेंड्रिकल शेप का एक मैं यहाँ पर कट लगा देता हूं, और वो कट को दोस्तों tunnel के रूफ तक मैं एक्सटेंड करा देता हूं, ठीक है। क्या बोला मैं कि मैं एक सिलेंड्रिकल शेप का यहाँ पर बोर बना देता हूं, है ना। उस सिलेंड्रिकल शेप के बोर को जो कि हमारा क्या होता है इस लेवल से, डेट इज एटमॉस्फेयर से, यहां से एटमॉस्फेयर से लेकर तो tunnel के रूफ तक एक्सटेंडेड होता है। इस बोर को ही दोस्तों हम लोग क्या नाम दे देते हैं, इसी को हम लोग नाम दे देते हैं शाफ्ट, समझे। तो अगर आपसे कोई सिंपल सा पूछता है कि tunnel shaft क्या होते हैं, तो tunnel shaft हमारे वर्टिकल पैसेजेस होते हैं, या फिर इसी को हम लोग वेल्स बोल देते हैं, ठीक है। वर्टिकल पैसेज बोल दो या फिर वेल्स बोल दो, जो कि हमारे ओपन टू द एटमॉस्फेयर से तो tunnel के रूफ तक एक्सटेंडेड होते हैं, या इसी को मैं क्या बोलूं, ग्राउंड सरफेस अगर बोल देता हूं, ये हो गया मेरा क्या, ग्राउंड सरफेस। ग्राउंड सरफेस से तो tunnel का जो रूफ है, दैट इज ये tunnel का रूफ है, यहां तक ही एक्सटेंडेड होता है। और ये दोस्तों जो tunnel के जो शाफ्ट्स होते हैं इनको हम हर एक, एक रेगुलर इंटरवल के बाद बनाते हैं। दोस्तों ये रेगुलर इंटरवल जो होता है हम डिपेंड करता है अलग-अलग फैक्टर्स के ऊपर कि tunnel किस पर्पस के लिए आपने बनाई है, कितनी लेंथ की tunnel आपने बनाई है, उनके हिसाब से दोस्तों ये जो इन दोनों के बीच में जो एल है ये डिपेंड करेगा, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से ये बातें आपको क्लियर हो गई होगी। तो सबसे पहली बात, कि अगर आपसे कोई पूछता है कि tunnel shafts क्या होते हैं, तो tunnel shafts हमारे वर्टिकल पैसेजेस या फिर वेल्स होते हैं जो कि हमारे ग्राउंड सरफेस से लेकर तो टॉप ऑफ दी tunnel का जो टॉप रहता है, tunnel का जो रूफ रहता है, वहाँ तक ओपन मतलब कनेक्ट किया जाता है। या फिर मैं बोलूं दोस्तों कि जो tunnel shaft होते हैं इसको हम लोग इसलिए बनाते हैं कि ये एक ओपन एटमॉस्फेयर को हमारे tunnel के रूफ से या tunnel से कनेक्ट कर दे। ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा शाफ्ट क्या होता है। अभी मैं इनको लिख कर लाया हूं जो कि आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर। दोस्तों यहाँ पर लिखा है कि tunnel shaft क्या होता है, तो ये वर्टिकल पैसेजेस होते हैं या फिर इनको ही बोलते हैं हम वेल्स होते हैं। वर्टिकल पैसेज मतलब कि ये इस टाइप के हमको कुछ देखने को मिलता है, जो कि ऐसा होता है दोस्तों, इसके अंदर से कुछ भी हम चीज को पास कर सके यहाँ से, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ से मान लो आप एयर पास करा रहे, एयर हो सकता है, मक हो गया, ठीक है, वाटर हो गया, इन सब चीज को आप इसके अंदर से पास करा सकते हैं, इसलिए इसको वर्टिकल पैसेज बोला गया है या फिर वेल्स बोला गया। पहली बात मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। दूसरी बात दोस्तों यहाँ पर लिखा है, क्या बोलता है कि जो हमारे शाफ्ट्स होते हैं ये ग्राउंड सरफेस से लेकर तो जो रूफ रहता है tunnel का वहाँ तक होता है। मानो मैं फिर से बनाता हूँ, ये कोई मेरा माउंटेन था एंड ये मेरी कोई tunnel थी, तो ये tunnel का क्या है तो दोस्तों ये tunnel का रूफ है, tunnel रूफ। तो इस tunnel रूफ से लेकर तो ये ओपन एटमॉस्फेयर तक कनेक्टेड होता है, मतलब ये बोल दो ग्राउंड सरफेस हो गया ये मेरा, ये ग्राउंड सरफेस और ये tunnel रूफ, इन दोनों पॉइंट को कनेक्ट करता है कौन, हमारा शाफ्ट। और ये क्या है दोस्तों, शाफ्ट है। क्लियर हुआ। इसके बाद अगर बात करें दोस्तों तो इनको हम एक रेगुलर इंटरवल पर प्रोवाइड करते हैं और ये रेगुलर इंटरवल डिपेंड करता है किस किस पर, मैं आपको बताया, size of tunnel, size of tunnel बोल दो, ठीक है, किस यूटिलिटी के हिसाब से बनाया या किस यूज के हिसाब से बनाया, according to use of tunnel, tunnel का कितना यूज हो रहा है उसके हिसाब से भी हम लोग बात करेंगे। फिर बात करेंगे दोस्तों लेंथ ऑफ tunnel की, tunnel की कितनी लेंथ है, इन सब फैक्टर पर डिपेंड करेगा कौन, हमारा, कि कितने इंटरवल के बाद हमको शाफ्ट्स प्रोवाइड कराना है, ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ तक की बातें मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी कि tunnel shafts क्या होते हैं। अब इसके टाइप की हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ इसके कुछ एडवांटेजेस है जो कि एडवांटेजेस हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर डील करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक की सारी बातें अभी तक क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स इसके अंदर कि आखिर में जो शाफ्ट है उनको कितने टाइप में क्लासीफाई किए गए हैं या कितने टाइप के शाफ्ट्स होते हैं। तो दोस्तों शाफ्ट जो होते हैं हमारे जनरली दो टाइप के हमको देखने को मिलेंगे। एक होता है वर्टिकल शाफ्ट, है ना, और दूसरा मेरा हो जाएगा क्या, इंक्लाइंड शाफ्ट, इंक्लाइंड शाफ्ट्स। समझ पाए? तो क्या बोला गया है यहाँ पर, बोला गया है कि शाफ्ट्स हमारे दो टाइप के हो सकते हैं, एक हो सकता है वर्टिकल शाफ्ट, दूसरा हमारा हो सकता है इंक्लाइंड शाफ्ट। ठीक है, क्या बोला, वर्टिकल शाफ्ट और इंक्लाइंड शाफ्ट। इसके बाद में और भी हमने शाफ्ट को क्लासीफाई किया दोस्तों। अब हमारा शाफ्ट एक हो सकता है टेम्पररी शाफ्ट और एक हो सकता है परमानेंट शाफ्ट।
दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वर्टिकल शाफ्ट और इंक्लाइंड शाफ्ट, ये अगर बात करें तो अकॉर्डिंग टू शेप हो गया, अकॉर्डिंग टू, अ, अलाइनमेंट बोल दो, अलाइनमेंट, अकॉर्डिंग टू अलाइनमेंट की बात करो, टेम्पररी या परमानेंट अकॉर्डिंग टू लाइफ की अगर बात करें, अकॉर्डिंग टू लाइफ है ना, तो टेम्पररी या परमानेंट। अब टेम्पररी परमानेंट क्या होता है ये अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, साथ में वर्टिकल और इंक्लाइंड शाफ्ट भी एक्सप्लेन करूँगा। लेकिन फिलहाल यहाँ तक कि आपको ये बताना है कि जो शाफ्ट्स होते हैं हमारे कितने टाइप के होते हैं वो मैं आपको बता दिया, या तो वर्टिकल शाफ्ट हो जाएगा या फिर इंक्लाइंड शाफ्ट होता है, या फिर टेम्पररी शाफ्ट आपका हो सकता है, या फिर परमानेंट शाफ्ट हो सकता है। ठीक है दोस्तों, वर्टिकल शाफ्ट और इंक्लाइंड शाफ्ट को मैं अभी डिस्कस करता हूं। तो सबसे पहले अगर बात करें दोस्तों वर्टिकल शाफ्ट या फिर इंक्लाइंड शाफ्ट, तो वर्टिकल शाफ्ट ऐसे शाफ्ट जो कि अगर मैं बताऊं आपको कि ये मेरा कुछ माउंटेन था, है ना, माउंटेन के अंदर ये मेरी tunnel थी, अगर ये tunnel थी, this is what my tunnel, अगर मैं बोलूं फ्रेंड्स ये tunnel है और ये मेरा माउंटेन है, है ना। तो मैं यहां पर अगर आपको बताना चाहता हूं क्या कि अगर मैं इस टाइप का कुछ शाफ्ट यहां पर बनाता हूं जो कि मेरे tunnel के रूफ पे क्या हो, नॉर्मल हो, डेट is tunnel के रूफ के साथ अगर 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, साथ में ये जो ओपन सरफेस है, ठीक है, ओपन सरफेस है, यहां पर भी क्या है, ये एक प्रकार से पूरा का पूरा 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं हॉरिजॉन्टल लाइन से, तो ऐसे शाफ्ट को हम लोग वर्टिकल शाफ्ट बोल देंगे। समझ पाए दोस्तों क्या बोले, वर्टिकल शाफ्ट क्या हो गए, वर्टिकल शाफ्ट हमारे ऐसे शाफ्ट हो जाएँगे जो कि हमारे tunnel के रूफ के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। क्लियर हुआ दोस्तों। सेकेंडली अगर बात करें हम लोग इंक्लाइंड शाफ्ट की, तो जैसे कि अगर, अगर tunnel के रूफ के साथ 90 डिग्री का एंगल ना बनाते हुए कोई एक और अलग एंगल बना रहे, मान लो कोई एंगल थीटा बना रहे, ठीक है, tunnel के रूफ के साथ अगर किसी शाफ्ट ने एंगल थीटा बनाया तो उस पर्टिकुलर टाइप के शाफ्ट को हम लोग क्या बोल देंगे, इंक्लाइंड शाफ्ट बोल देंगे। जैसे कि नाम से ही क्लियर है फ्रेंड्स, ज्यादा इसके अंदर जानने की जरूरत नहीं है। वर्टिकल शाफ्ट मतलब कि ऐसा शाफ्ट जो कि परपेंडिकुलर हो किसके, हमारे tunnel के रूफ से। इंक्लाइंड शाफ्ट जो कि किसी एक एंगल पर इंक्लाइंड हो किसके, tunnel के रूफ से, उसको हम लोग इंक्लाइंड शाफ्ट कह देंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से आपको वर्टिकल शाफ्ट और इंक्लाइंड शाफ्ट क्लियर हो गया होगा। अब अगर दोस्तों मैं यहाँ पर कुछ बातें बताऊँ आपको, तो जनरली बोले या बोले मोस्टली हम लोग वर्टिकल शाफ्ट को प्रेफर करते हैं। क्या बोला, यहाँ पर देख सकते हैं आप, mostly vertical shafts are constructed. क्यों? क्योंकि एक तो इनको बनाने में खर्चा कम लगता है, डेट is less cost लगता है, साथ में इनको आसानी से बना सकते हैं। तो अगर आपसे कोई भी पूछता है इंटरव्यू में या फिर कहीं पर भी कि बताइए वर्टिकल शाफ्ट और इंक्लाइंड शाफ्ट में हम किसको प्रेफर करते हैं, तो मेरा आंसर होगा क्या, हम लोग ज्यादातर वर्टिकल शाफ्ट को प्रेफर करेंगे। क्यों? क्योंकि एक तो इसके अंदर कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन लेस होता है, लेस कॉस्ट लगता है, साथ में दोस्तों इनका, इसका जो कंस्ट्रक्शन होता है वो इजी कंस्ट्रक्शन होता है।
ये सारी बातों को ध्यान में रखते हुए इसलिए हम लोग क्या कहते हैं कि हम ज्यादातर वर्टिकल शाफ्ट को कंस्ट्रक्ट कराएँगे, ठीक है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो, अ, इंक्लाइंड शाफ्ट होता है इसको हम स्मॉल लेंथ के लिए यूज कर सकते हैं। क्या बोला कि अगर स्मॉल लेंथ है but for small length inclined shaft can be used, मतलब कि अगर मानो छोटी सी, अगर ये माउंटेन है और ये tunnel है, अगर यहाँ पर आपको छोटा थोड़ी सी हाइट का या थोड़े से लेंथ का अगर शाफ्ट बनाना है तो आप इंक्लाइंड शाफ्ट को प्रेफर कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको लॉन्ग लेंथ का शाफ्ट बनाना है तो लॉन्ग लेंथ के लिए आप किसका प्रेफरेंस देंगे, लॉन्ग, लॉन्ग लेंथ के लिए आप सर्कुलर शेप को प्रेफरेंस देंगे या फिर, अ, वर्टिकल शाफ्ट को प्रेफरेंस देंगे, वर्टिकल शाफ्ट को, ठीक है, वर्टिकल शाफ्ट को। मेरे ख्याल से ये बातें आपको क्लियर हो गई होगी कि आपको ज्यादातर किसको प्रेफरेंस देना है, आपको मोस्टली वर्टिकल शाफ्ट बनाना है। अगर आपको इंक्लाइन शाफ्ट बनाना है तो इंक्लाइन शाफ्ट केवल और केवल दोस्तों स्मॉल लेंथ के लिए आप बना सकते हैं, स्मॉल लेंथ के लिए, ठीक है। अगर लेंथ ज्यादा रहेगी तो आप वर्टिकल शाफ्ट ही बनाएँगे, इंक्लाइन शाफ्ट वहां पर नहीं बनाएँगे, ठीक है। आगे अगर बात करें दोस्तों टेम्परेरी शाफ्ट और परमानेंट शाफ्ट क्या होते हैं। दोस्तों टेम्परेरी शाफ्ट की अगर मैं बात करूं तो वह सारे शाफ्ट, मानो कि मेरे को ये पहाड़ी था, ये पहाड़ था, इसके अंदर tunnel का कंस्ट्रक्शन करना था, तो मैंने यहाँ पर कुछ शाफ्ट्स बना लिए, ठीक है, ये कुछ शाफ्ट्स मैंने बना लिए, ठीक है। अब मेरा यहाँ पर मान लो कि क्या हो गया, ये शाफ्ट्स मैंने बनाए थे ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन, अगर मैं बात करूं ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन, है ना, तो एक शाफ्ट ये हो गया मेरा, दूसरा शाफ्ट ये हो गया, तीसरा शाफ्ट ये हो गया। लेकिन आफ्टर कंस्ट्रक्शन मैं क्या करता हूं, आफ्टर कंस्ट्रक्शन जैसे ही मेरा कंस्ट्रक्शन खत्म हुआ, मैं इन शाफ्ट को क्या करूँगा दोस्तों, पूर दूँगा, ये इसके अंदर मिट्टी डाल के इनको क्या कर देंगे, फिल कर देंगे हम लोग, ठीक है। इनको मैंने फिल कर दिया, ठीक है, क्या बोला, इनको मैंने फिल्ड कर दिया after the construction of tunnel. तो ऐसे शाफ्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, टेम्पररी शाफ्ट बोलते हैं। मतलब कि दो shafts which are filled after the construction of tunnel are known as temporary shafts, ठीक है। लेकिन दोस्तों वहीं पर अगर बात करें परमानेंट शाफ्ट की, मैं बोलूं तो परमानेंट शाफ्ट को हम लोग बना देंगे एक बार तो उनको फिल नहीं करते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से दोनों में डिफरेंस आपको क्लियर हुआ होगा कि टेम्परेरी शाफ्ट हमारे ऐसे शाफ्ट्स होते हैं जिनको कि जैसे ही हमारे tunnel का कंस्ट्रक्शन पूरा होता है हम उसको फिल कर देते हैं, ठीक है। और बात करें दोस्तों परमानेंट शाफ्ट, तो परमानेंट शाफ्ट हमारे ऐसे शाफ्ट्स होते हैं जिनको हम लोग फिल नहीं करते आफ्टर द कंस्ट्रक्शन, क्योंकि जो परमानेंट शाफ्ट है ये हमारे एज ए वेंटिलेशन का काम करेंगे, ठीक है। इनका कभी-कभी हम लोग पंप की मदद से भी यूज कर सकते हैं for pumping water, pumping water, है ना, इनके लिए भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये नेचुरल ऑक्सीजन, अ, सप्लाई करेंगे, नेचुरल लाइट भी कभी-कभी प्रोवाइड करा देते हैं tunnel के अंदर। तो इसके जो एडवांटेजेस रहेंगे शाफ्ट्स के वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा बाद में। लेकिन जो परमानेंट shaft होते हैं उनके कुछ दो आपको एप्लीकेशन में बता दिया हूँ कि एक तो ये, अ, वेंटिलेशन की तरह काम कर सकते हैं, दूसरा कि इसके अंदर मान लो किसी, अ, सीजन के अंदर tunnel के अंदर बहुत ज्यादा अमाउंट में पानी आ जाता है तो जो हमारे शाफ्ट्स होते हैं उनका यूज हम लोग पंपिंग वाटर के लिए कर सकते हैं, मतलब उन shaft के थ्रू पंप लगाकर पानी को वहाँ से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो दोनों shaft मेरे ख्याल से क्लियर हो गए होंगे कि परमानेंट shaft क्या होते हैं और टेम्पररी शाफ्ट्स क्या होते हैं। यहाँ पर डेफिनेशन लिखी है दोस्तों कि if shafts filled after construction of tunnel then such shafts are known as temporary shafts. Alright, next अगर बात करें दोस्तों कि temporary shafts are made for specific purpose. दोस्तों जो टेम्पररी शाफ्ट्स होते हैं कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए हम लोग बना सकते हैं। जैसे कि मान लो कि tunnel का जब कंस्ट्रक्शन हो रहा था तब आपने वेंटिलेशन, वेंटिलेशन के लिए बनाया हो, या फिर बात करें आप दोस्तों इसका, आ, यहाँ से कंक्रीटिंग करने के लिए आपने बनाया हो, है ना, कंक्रीटिंग करने के लिए आपने इसको बनाया हो, तो ये स्पेशल पर्पस है जिसके लिए आप क्या कर सकते हैं, टेम्परेरी शाफ्ट्स बना सकते हैं। ठीक है, फर्दर अगर बात करें फ्रेंड्स इसी के अंदर तो क्या बोलते हैं, वाइल ऐसे शाफ्ट्स जिनको हम लोग kept open even after the construction of the tunnel are termed as permanent shaft. मैं आपको एक्सप्लेन किया हूं कि ऐसे शाफ्ट्स जिनको जैसे ही हमारा कंस्ट्रक्शन का काम खत्म हो जाएगा उसके बाद भी हम लोग फिल नहीं करते, उनको ओपन ही रहने देते हैं, उन सभी टाइप के shaft को हम लोग परमानेंट shaft कहते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं permanent shaft act as a ventilation for tunnel. ये वेंटिलेशन की तरह एक्ट करेगा किसके अंदर, tunnel के अंदर। सो मेरे ख्याल से यहाँ तक की बातें आपको सारी क्लियर हो गई। फ्रेंड्स मैं आपको कंक्लूड करता हूं कि आज की वीडियो के अंदर मैं आपको क्या-क्या बताया। आज की वीडियो के अंदर हम बात की सबसे पहले tunnel shafts क्या होते हैं और फिर हम बात की उसके टाइप्स की दोस्तों कि tunnel shafts हमारे कितने टाइप के होते हैं। तो मैं आपको बताया tunnel shaft क्या होता है दोस्तों। Tunnel shaft हमारे वर्टिकल पैसेज होते हैं या फिर वेल्स होते हैं जो कि हमारे क्या बोले ग्राउंड सरफेस से लेकर ग्राउंड सरफेस से लेकर ग्राउंड सरफेस से तो हमारे जो टॉप ऑफ टॉप बोल दो या फिर रूफ ऑफ tunnel तक एक्सटेंडेड होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, शाफ्ट्स बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमारे सिलेंड्रिकल शेप के हो सकते हैं। ठीक है, कभी-कभी मान लो हम रेक्टेंगुलर शेप के भी प्रेफर करते हैं। ठीक है, तो इनके बारे में और डिटेल में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा जब आगे शेप और साइज की हम लोग बात करेंगे shaft की तब, है ना। लेकिन फिलहाल आप जान लीजिए कि वर्टिकल पैसेज होते हैं उनको ही हम लोग क्या बोलते हैं, शाफ्ट्स बोलते हैं। Then उसके बाद बता दिए कहाँ से कहाँ तक होते हैं, ये भी मैं आपको बता दिया, और इनको एक एक रेगुलर इंटरवल पर हम लोग प्रोवाइड करा सकते हैं। Then बात करेंगे इसके एडवांटेजेस के आगे। फिर हमने बात करी दोस्तों shaft हमारे कितने टाइप के होते हैं, तो shaft हमारे जनरली चार टाइप के होते हैं। पहला वर्टिकल shaft या फिर इंक्लाइंड shaft बोलो। फिर हम बात की दोस्तों temporary shaft and permanent shaft. तो चार shaft, चार टाइप के हो गए, वर्टिकल, इंक्लाइंड, टेम्पररी, परमानेंट। अब ये क्या होते हैं इनको भी मैं आपको एक्सप्लेन क्या हो। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले हमने बात की थी वर्टिकल शाफ्ट की, तो ऐसे शाफ्ट जो कि 90 डिग्री का एंगल बना रहे किससे, tunnel के रूफ से, उनको हमने क्या बोला, वर्टिकल शाफ्ट, tunnel रूफ। ऐसे, अ, फिर दूसरे शाफ्ट हमने क्या बोला, इंक्लाइन शाफ्ट क्या गया, जो कि एंगल मान लो angle not equals to theta not equals to 90 degree, किस कोई सा भी एक एंगल बना रहे है tunnel के रूफ के साथ थीटा डिग्री, ठीक है, तो उनको हमने इंक्लाइन शाफ्ट बोल दिया। ऐसे दोस्तों टेम्पररी और स्ट्रक्चर के, अ, परमानेंट की हमने बात करी, तो टेम्पररी शाफ्ट क्या हो गया, जिनको कि हम लोग कंस्ट्रक्शन खत्म होने के बाद फिल कर देते हैं उनको हम लोग टेम्पररी शाफ्ट बोले, और जिनको खु-, फिल नहीं करते, खुले रहने देते हैं फॉर वेंटिलेशन पर्पस, उस टाइप के शाफ्ट को हम लोग परमानेंट शाफ्ट कह देते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप यहाँ तक की बातें आपको क्लियर हो गई होगी। सो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट।